Hello student, today I am going to explain you the remaining part of animal kingdom. Phylum Platyhelminthes. It is also known as flatworms. ये फ्लैट वर्म्स लाइक होते हैं लेकिन चपटे होते हैं। जनरल कैरेक्टर्स, फ्री लिविंग और पैरासिटिक, या तो ये फ्री स्टेट में पाए जाते हैं या दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर या अंदर रहते हैं। टिश्यू लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, इनकी जो बॉडी बनी होती टिश्यू तथा ऑर्गन से मिलकर बनी होती। एसिलोमेट मतलब इनमें सिलोम नहीं पाई जाती और बॉडी के अंदर जो स्किन होती है उसमें तीन लेयर्स होती है, मतलब ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म तथा एंडोडर्म। ब्लाइंड से एक बॉडी प्लान होता है, मतलब इनके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में केवल एक ओपनिंग होती, उसी के द्वारा फूड को इनटेक करते हैं, उसी के द्वारा अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकालते हैं। एलिमेंट्री कैनाल आइदर एब्सेंट और हाईली ब्रांच, या तो एलिमेंट्री कैनाल नहीं होगी या अगर होगी तो हाईली ब्रांच होगी, मतलब बहुत ज़्यादा शाखित होगी। एक्सक्रीशन बाय फ्लेम सेल, इनमें जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होते हैं उसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है flame cell. Nervous system is primitive type like ladder like. इनका जो नर्वस सिस्टम होता है प्राचीन प्रिमिटिव होता है और जो नर्व्स होती है वो लेडर लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करती है। एसेक्सुअल तथा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑकर्स, इनमें सेक्सुअल तथा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है। Phylum Platyhelminthes divided into three classes, class Turbellaria, second class Trematoda and third class Cestoda. Phylum Platyhelminthes को तीन क्लासेस में डिवाइड किया गया है, टर्बिलेरिया, ट्रिमेटोडा तथा सेस्टोडा। फाइलम निमेटीहेलमिन्थिस और Nematoda, it is also known as round worms. General character, animal of this phylum have tube within tube body plan. इस फाइलम के जो एनिमल होते हैं उनके अंदर एक ट्यूब के अंदर दूसरी ट्यूब लाइक बॉडी प्लान होता है। Body is covered with cuticle, इनकी बॉडी के चारों तरफ एक थिन लेयर होती है, इसको क्यूटिकल कहते हैं। Posterior end of female is pointed while curve in male. Female का जो पोस्टीरियर एंड होता है वो नुकीला होता है, जबकि जो मेल का पोस्टीरियर एंड होता है वो कर्व मतलब घुमा हुआ होता है, गोल होता है। बॉडी इज अनसेगमेंटेड, इनकी जो बॉडी के ऊपर कोई सेगमेंट नहीं होती है। बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, मतलब ये बेलनाकार होते हैं। Male always is shorter than female, मेल हमेशा छोटा होगा फीमेल के कंपैरिजन में। Body is not differentiated into head, thorax and abdomen. इनका शरीर हेड, थोरेक्स तथा एब्डोमेन में डिवाइड नहीं होता है। एनिमल आर सूडोसिलोमिक, मतलब इनमें सिलोम लाइक स्ट्रक्चर होगा लेकिन ट्रू सिलोम नहीं होगी। Respiratory and circulatory system are totally absent. इनमें रेस्पिरेटरी तथा सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं पाया जाता है। Alimentary canal straight with muscular pharynx. इनकी जो एलिमेंट्री कैनाल होती है सीधी होती है, जो फेरिंग्स होता है मसल्स का बना होता है। Next one, nervous system made up of nerve ring. इनका जो नर्वस सिस्टम होता है उसमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि नर्व के बने होते हैं। Male and female are separate. Male तथा फीमेल अलग होती है। Male short in size, male का जो साइज होता है वो छोटा होता है जबकि फीमेल साइज में लार्ज होती है। Example Ascaris lumbricoides round worm, Ancylostoma hook worm, Wuchereria filaria worm, Enterobius pin worm तथा Loa loa African eye worms. Classification of phylum. This phylum divided into two classes, class Adenophora and class Phasmida, Phasmidia. Phylum Annelida. It is also known as segmented animal. General characters. Terrestrial, ये जमीन पर रहते हैं। बोरोइंग, ये बील के अंदर रहते हैं। लिविंग इन ट्यूब्स, ये छोटी छोटी नलियां बनाकर रहते हैं, लेकिन कुछ जो होते हैं फ्री लिविंग होते हैं, स्वतंत्र रूप से पाए जाते हैं। Second, found in the moist soil और वाटर, ऐसी मिट्टी जो नम होती है तथा ये पानी में पाए जाते हैं। बॉडी जो होती है बायलेटरल सिमेट्रिकल होती है, मेट-, मेटामॉर्फोलॉजिकल सेगमेंटेड होती है, मतलब इनकी बॉडी छोटे-छोटे सेगमेंट में डिवाइड होती है। इनकी बॉडी के अंदर तीन लेयर होते हैं, मतलब ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है और ये सिलोमेट होते हैं, मतलब इनके अंदर सिलोम पाई जाती है। Body covered with cuticle, body के चारों तरफ एक थिन लेयर होती है जिसको क्यूटिकल कहते हैं। बॉडी हाईली कॉन्ट्रेक्टाइल, इनकी जो बॉडी होती है बहुत ज़्यादा संकुचनशील या सिकुड़ जाती है। Locomotory organ tiny setae embedded in skin, इनके जो लोकोमोटरी ऑर्गन होते हैं छोटे-छोटे सीटी होते हैं जो स्किन के अंदर धंसे होते हैं। Circulatory system is close, consist of vessel and tubular heart. इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसके अंदर वेसल्स पाई जाती है और जो हार्ट शेप होता है, जो हार्ट होता है वो ट्यूब लाइक होता है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन इज नेफ्रिडिया, इनमें जो एक्सक्रीशन होता है वो नेफ्रिडिया के द्वारा होता है।
रेस्पिरेशन बाय बॉडी सरफेस, इनमें जो रेस्पिरेशन होता है बॉडी सरफेस के द्वारा होता है या गिल्स के द्वारा होता है। एनिमल यूनिसेक्सुअल और हर्माफ्रोडाइट। एनिमल में या तो मेल और फीमेल अलग होते हैं या एक ही एनिमल्स के अंदर मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी होते हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी होते हैं, तो इस कंडीशन को हर्माफ्रोडाइट कहते हैं। एग्जाम्पल नेरिस, फेरिटीमा, हिरुडिनेरिया तथा Arenicola. Phylum Annelida divided into three classes, class Polychaeta, class Oligochaeta, class Hirudinaria. Phylum Arthropoda, jointed appendages. इन जो इन फाइल इस फाइलम के जो एनिमल्स होते हैं उनके जो अपेंडेजेस होते हैं उनमें जॉइंट्स होते हैं। जनरल कैरेक्टर्स, कॉस्मोपॉलिटन, जहाँ पर बस्ती होती है, जहाँ पर मनुष्य रहते हैं उसके आसपास ये फाइलम के जो एनिमल्स होते हैं वो रहते हैं। यूनिवर्सल मतलब कहीं पर भी विश्व में आप जाएंगे तो दिखाई देंगे। बॉडी जो बायलेटरल सिमेट्रिकल होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, मतलब तीन लेयर की बनी होती है, और मेटामेरिकल सेगमेंटेड, मतलब जितने सेगमेंट आपको ऊपर से दिखाई देते हैं उतने सेगमेंट बॉडी के अंदर भी होते हैं। Organ system level of body organisation, इनकी जो बॉडी बनी होती है वो ऑर्गन से बनी होती है। जॉइंटेड तथा lateral appendages are found, body के दोनों तरफ जो अपेंडेजेस होते हैं वो जॉइंटेड होते हैं। Body covered with exoskeleton made up of chitin, इनकी बॉडी के बाहर एक्सोस्केलेटन होता है जो चाइटिन का बना होता है, और चाइटिन जो होता है टाइप्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट होता है। Body divided into head, thorax तथा एब्डोमेन। जनरली जो इनकी बॉडी होती है तीन पार्ट में डिवाइड होती है। एंटीरियर जो होता है हेड होता है, मिडिल जो होता है थोरेक्स होता है, जो पोस्टीरियर होता है उसको एब्डोमेन कहते हैं। कभी-कभी कुछ एनिमल्स के अंदर हेड और थोरेक्स आपस में फ्यूज हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, और ये जब जुड़ जाते हैं तो उस स्ट्रक्चर को सिफेलोथोरेक्स कहते हैं। Body cavity is a haemocoel, क्योंकि इनकी जो बॉडी कैविटी उसके अंदर ब्लड फिल्ड होता है। Respiration by gill, trachea and book lungs, इनमें जो रेस्पिरेशन होता है या तो गिल के द्वारा भी हो सकता है, ट्रेकिया के द्वारा भी हो सकता है, या बुक लंग्स के द्वारा भी हो सकता है। Excretion by Malpighian tubules, green gland तथा नेफ्रिडिया। इनमें जो एक्सक्रीशन होता है मेल्पिजियन ट्यूब्यूल्स के द्वारा होता है, ग्रीन ग्लैंड के द्वारा होता है तथा नेफ्रिडिया के द्वारा होता है। आई आर सिंपल और कंपाउंड, इनकी जो आंखें होती है वो सिंपल भी होती है और कंपाउंड भी हो सकती है। अगर कंपाउंड आईज है तो वो छोटी-छोटी यूनिट से बनी होता है जिसको बोलते हैं ओमेटीडिया। और ओमेटीडिया जो होते हैं उसके अंदर सेपरेट लेंसेज होते हैं, जिसके कारण इनकी आईज के अंदर बहुत सारी इमेज फॉर्म होती है जो इस टाइप का विजन होता है इसको मोज़ेक विजन कहते हैं। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, ओवीपेरस मतलब ये अंडे देते हैं तथा ओवोविपेरस कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो टाइम टाइम पे अंडे भी देते हैं तथा चाइल्ड को ले भी करते हैं। डेवलपमेंट जो होता है इनडायरेक्ट होता है, मतलब इनमें लार्वल स्टेज पाई जाती है। Example crab, prawn, Scolopendra, cockroach तथा Julus. Phylum Arthropoda divided into five classes. First class Crustacea, second class Myriapoda तथा Chilopoda, third class Insecta, fourth class Arachnida तथा फिफ्थ क्लास ओनिकोफोरा।